भी हैं स्टूडियोज में। गुड मॉर्निंग निकुंज। कल एक अच्छी रिलीफ रैली यूएस में दिखी जिसका हमें आज एसजीएक्स निफ्टी में कुछ असर दिख रहा है। क्या ये काफ़ी है, अच्छी एक pull back, durable pull back आ सकता है इस पर, या ये भी फिजल आउट हो जाएगा दोपहर में?
फिजल आउट होने के चांसेस ज़्यादा हैं क्योंकि आप की जो कंसर्न्स थी वो कंसर्न्स अभी भी वही हैं कि फेड क्या करेगा और फेड किस प्रकार का इंडिकेशन देगा यूएस बैंकिंग सेक्टर को लेकर के। तो, तो एक ग्लोबल बात हो गई। सेकंड, आप देखिए डोमेस्टिक मार्केट्स के अंदर हम एक बात कर रहे हैं भाई जो यूएस में हो रहा है उसका प्रभाव इंडिया में नहीं पड़ता है, फिर भी फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स तो बेच रहे हैं। वो क्यों बेच रहे हैं? इस समय तो चाइना भी आउट परफॉर्मेंस नहीं है। इस समय अगर आप देखें तो यूरोपियन मार्केट्स के अंदर भी ये वापस कंसर्न्स आ रही हैं। तो उसके बावजूद अगर फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स अगर बेच रहे हैं तो प्रॉब्लम ये है कि आपके पास इस समय Liquidity Crunch आ रहा है। Domestic Institutional Investors की बाइंग आप देखिए है मगर कम हो रही है, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की जो सेलिंग वह बढ़ रही है। कुल मिलाकर के इस समय मार्केट के अंदर जो Technical सेंटिमेंट है वह एक प्रकार से वो एक प्रकार से ख़राब हो चुका है, क्योंकि अब 4 दिन लगातार गिरे हैं, तो एक बाउंस आपको मिलेगा, मगर वो बाउंस आज कितना सस्टेन होगा यह कहना इस समय बहुत ज़्यादा मुश्किल है।
ऑलराइट, ओके। इसके अलावा निकुंज, ये तो बिल्कुल मार्केट्स में इस वक्त बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, ट्रेडर्स के लिए भी हर दिन बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन इस वक्त कहाँ दिख सकता है? Vedanta में एक बड़ी न्यूज़ आई, प्रमोटर्स ने अपने प्लेज छुड़वाए, क्या वो शेयर फोकस में हो सकता है? और कल आप मेटल्स की स्पेसिफिकली बात भी कर रहे थे।
देखिए, Vedanta स्पेसिफिक अगर बात करें तो Vedanta में दो बड़ी कंसर्न्स थी। कंसर्न एक थी कि भाई अपना डेट कैसे रीपे करेंगे इंडिविजुअल बॉन्ड होल्डर्स को। मैनेजमेंट बाहर मैनेजमेंट ने स्पष्टता से बताया कि भाई हमें बॉन्ड रीपेमेंट में कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही, हम डिफ़ॉल्ट नहीं करेंगे। और एक और जायज़ सी बात है, Vedanta ने अभी तक कोई बॉन्ड अपना जो हिस्ट्री उनकी आप देखें तो उन्होंने कोई बॉन्ड डिफ़ॉल्ट आज तक नहीं करा है। मगर मार्केट के अंदर जब अडानी स्टॉक्स में सेल ऑफ हुआ तो जाहिर सी बात है मार्केट में Vedanta को लेकर भी कंसर्न्स आने लगी थी। ना अडानी ने डिफ़ॉल्ट करा है ना Vedanta ने डिफ़ॉल्ट करा है। मगर दूसरी बड़ी बात है, प्रमोटर ने अपनी जो प्लेज शेयर्स हैं वह प्लेज शेयर्स करीब 69% जो प्लेज थी उनकी वह उन्होंने रिप्लेज कर दी हैं, छुड़वा ली हैं। तो इसका मतलब यह है कि प्रमोटर के पास इस समय फंडिंग को लेकर के कोई बड़ी चिंता नहीं है, क्योंकि प्रमोटर को लेकर के फंडिंग के लिए चिंता को चिंता नहीं है। प्लेज शेयर्स के अंदर जब आप शेयर हटाते हैं तो मार्केट के लिए बहुत पॉजिटिव संकेत होता है। जहाँ तक मेटल्स की बात है, इस समय मेटल्स और क्रूड पे व्यू लेना मेरे मुझे लगता है कि इतना इजी नहीं रहेगा। एक साइड आप देखिए कॉपर टिका हुआ है, मगर दूसरी साइड कॉपर नीचे, क्रूड नीचे आ रहा है। Vedanta के अंदर क्रूड भी है और कॉपर भी है। तो कमोडिटी साइकिल में इस समय एक व्यू लेना बहुत मुश्किल है, because काफ़ी ज़्यादा इस समय मूविंग पार्ट्स हैं। अगर वर्ल्ड स्लो डाउन होगी जो हो रही है और होगी तो मेटल्स नॉर्मली अंडर परफॉर्म करते हैं, मगर इस साल मेटल स्टॉक में गिरावट देखने को नहीं मिली है। तो Vedanta एक स्पेशल सिचुएशन स्टॉक हो गया है because news है उसके अंदर, पर metals in general I think view बनाना इस समय शॉर्ट टर्म में थोड़ा मुश्किल है।
बिल्कुल,
निकुंज, पीवीआर आइनॉक्स लीजर पर आपकी राय जानना चाहेंगे क्योंकि मर्जर के बाद पहली इन्वेस्टर कॉल हुई है और इस इन्वेस्टर कॉल में ये कहा गया कि मर्जर का फ़ायदा मिलने में कुछ समय लगेगा ज़रूर, लेकिन अगले दो साल में नए स्क्रीन्स खोलने की भी कंपनी कारोबार विस्तार के भी प्लान्स बना रही है।
देखिए, एग्जीबिशन बिजनेस में हमें ये समझ में आ रहा है कि जो एग्जीबिशन बिजनेस है उसके अंदर जो बिजनेस का जो पैटर्न रहता है, it is a pure function of content.
हम्म
जहाँ पर हम देखें पठान की सक्सेस है, वहाँ पर ब्रह्मास्त्र ने निराश करा था। तो अगर आप देखें तो एग्जीबिशन बिजनेस के अंदर जो लीनियर ट्रेंड एक हम और हम एक जो देखते थे वह शायद मिस हो चुका है। ओटीटी ने इस बिज़नेस में सीधा इम्पैक्ट करा है, मगर जो सिनेमा और मल्टीप्लेक्सेस बिजनेस है काफ़ी इनोवेट कर रहे हैं, काफ़ी नए प्लेटफॉर्म, काफ़ी नए फॉर्मेट्स ला रहे हैं। अगर आप देखें कि नॉन सिनेमा रेवेन्यू भी इनका बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो ये एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है। मगर पीवीआर और आइनॉक्स जब एक साथ आ रहे हैं तो जाहिर है इनके अंदर सिनर्जी बेनिफिट्स आएंगे, बार्गेनिंग पावर बढ़ेगा, एक बड़ी चेन हो जाएगी जिसका मार्केट शेयर डोमिनेशन पचास परसेंट से ऊपर हो जाएगा। अब इस सेक्टर के अंदर नया कंपटीशन नहीं आएगा, छोटे सिनेमा प्लेयर्स जो थे वो नहीं आने वाले हैं। इंटरटेनमेंट मेरे हिसाब से नॉर्मलाइज होने लगा है। मुझे लगता है कि तीन चार साल कोविड की वजह से सेक्टर को जो मार पड़ी थी उस मार्केट से उभर चुका है। मगर एक ज़माना होता था जब हम कहते थे जी Friday you know first day first show, जो भी पिक्चर हो अच्छी हो ख़राब हो, हम फ्राइडे सैटरडे को परिवार के साथ जा कर के देखते थे। शायद वह पैटर्न इस समय चेंज हो रहा है।
हम्म, आपको वो ज़माना याद है? बड़ा बहुत बड़ी बात होती थी, पूरा परिवार एक साथ पिक्चर देखने जाता था, तो एक डेढ़ घंटे पहले पिक्चर के एक्साइटेड रहते थे, एक घंटे बाद एग्जैक्टली।
तीन से छः, छः से नौ से बारह, फ्राइडे का मैटनी शो, वह कॉन्सेप्ट बदलने लगा।
उसके बाद कॉलेज का समय आया, फिर पिक्चर देखने के पार्टनर चेंज होने लगे।
हाँ, वो वह कॉन्सेप्ट वह कॉन्सेप्ट अब बदलने लगा है बिकॉज ओटीटी ने इस बिजनेस को डिस्टर्ब तो करा ही है और चैलेंज तो करा ही है।
जी, चैलेंज कर दिया।
अब यह समझना पड़ेगा कि आने वाले बारह से अठारह महीने के अंदर बॉलीवुड और जो बड़े स्टूडियोज़ हैं वह कहाँ पर मूवीज़ रिलीज़ करते हैं, क्योंकि ये जितना भी बिजनेस है एक एक्सपीरियंशियल बिजनेस है, मगर अल्टीमेटली जो आपको ड्राइंग फैक्टर होता है वह आपका होता है मूवी।
हम्म, करेक्ट,
जैसे मैंने दो एग्जांपल दी, ब्रह्मास्त्र ने डिसअपॉइंट करा, पठान ने इनको एकदम माला माल करा।
हम्म,
तो इस बिजनेस के अंदर content I think is the most important thing. और ये पैटर्न अब कैसे ऑब्जर्व होगा, बिकॉज कोविड की वजह से एक फंडामेंटल चेंज इस बिजनेस में आया है।
हो गया था।
ऑल राइट, ठीक है, कंटेंट इज किंग ऐसे भी कहा जाता है। शुक्रिया निकुंज इस एनालिसिस के लिए। तो बाजार में थोड़ा सा तो ट्रिकी रहेगा अभी भी ट्रेड करना, लेकिन हमारे।